मैं चला आगे सुभे बस हो ही चली थी आगे जाके के दुकान पे बहुत भीर लगी थी मैंने पूछा क्या बेच रहे हो न दाल है न चीनी न नमक दुकान दार ने कहा पूछा है इस बार न पूछना दुबारा दे रहा हूं सबक मेरे पास बेचरे को कुछ नहीं सो बेच रहा हूं गफलत दाल बहुत महंगी है सो लोग खरीद रहे हैं नफरत सब अपनी सहूलियत से खरीदते हैं नफरत कोई कम कोई ज़्यादा ये दुकान दार मेरे दोस्त है बस नफरत का एक प्याद और दुकान दार ने कहा जाएए आगे आपका मुंतजरिक नजारा है समल के जाएएगा आगे एक पागल कुट्ता नावारा है नवस्कार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अगर 2019 लोक सभाज चुनावों के बाद सत्ता में तो बारा आए तो मैं में होने वाले ये चुनाव देश के आखरी चुनाव होंगे ये मेरे शब नहीं है दोस्तों ये शब्द है भारती जैनता पाटी के एक सांसत साक्षी महराज के दोस्तों इस तरह की बातें अक्सर दबी जुबान में वो लोग करते हैं जो कि प्रजातंत्र के प्रती इस सरकार की जो कटबधता है जो जिम्मेदारी है अक्सर उसे देखकर ये बातें अक्सर दबी जुबान में की जाती थी कि अगर मोदी तोबारा सत्ता में आए तो वो प्रजातंत्र को खत्म कर देंगे आज इस बात की तस्दीक कोई और नहीं बलकि भारती जाता पार्टी का एक सांसद कर रहा है वो भी एक खुले मंच पर इस दावे के गुनहा को समझे दोस्तों आपका एक चुना हुआ प्रजाती आपसे ये कह रहा है कि अगर आप इस शक्स को दोबारा चुन कर लाएंगे तो ये देश का आखरी चुनाव होगा आखरी चुनाव के माइने समझते हैं आप आखरी चुनाव का माइने ये हुआ कि आगे से सत्ता में जो भी होगा उसकी जवाबते ही बंद हो जाएगी हमने मधपूर्व में देखा है हमने मुआमार घदाफी को देखा है हमने सद्दाम हुसेन को देखा है हमने उन तमाम बड़े बड़े तानाशाहों को देखा है और उसकी नीव ये नहीं है कि खत्म हो चुकी है भारत में मगर उसकी नीव लगातार रखी जा रही है उसकी जमीन लगातार तयार की जा रही है और इसका एक प्रमान है पुलवामा में हुआ हमला जिसमें हमारे 40 जवान शहीद हो गए थे एक ऐसे वक्त जब इंटेलिजन्स फेलियर को लेकर इस देश की मीडिया को सवाल उठाने चाहिए थे इन तमाम मुद्दों को दफ्न कर दिया गया और पूरे देश में प्रधान नंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर ऐसा उन्मात पहलाया गया अब ये कहा जाने लगा है कि पुलवामा में शहादत के चलते मोदी धुबारा सत्ता में आ जाएंगे दोस्तों मैं आपका ध्यान कुछ और मुद्दों की तरफ खीचना चाहूंगा मसलन 11 अप्रेल को पहले चरण का बद्दान होना है अगर क्या आप जानते हैं कि 12 अप्रेल को क्या हो रहा है 12 अप्रेल को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की जीवनी पर बन रही ये फिल्म जिसमें विवेक ओभिरोय अभिनाय कर रहे हैं वो रिलीज हो रही है दोस्तों ये अपने आप में कलपना से विचित्र है मैं इस सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्या चुनाव आयोग सो रहा है क्या चुनाव आयोग इतना हैंडिकैप हो गया है कि उसको ये तमाम चीज़े नहीं दिखाई दे रही है ये सरसर कोड ओफ कंड़क्ट का वाइलेशन है उसका उलंगन है क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उन तमाम दावेदारों में से है जो अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और उनके नाम की फिल्म इस तरह से रिलीज हो रही है ये आपको कल्पना से विचित्र नहीं लगता दोस्तों मैं आपको एक छोटी से मिसाल बताना चाहूंगा जब मैं छोटा था और उस वक्ट मुझे याद है रेखा की एक फिल्म आई थी फिल्म का रांता खून बरी मांग इस फिल्म में शत्रुगन सिना जो है उनका रोल था और मुझे याद है शत्रुगन सिना याद दिल्ली से चुनाव लड़ रहे थे और इन चुनावों में उन्हें राजिश खन्ना के हातों हार का सामना करना पड़ा था तो शत्रुगंड सिना की ये फिल्म आ रही थी खुन भरी मांग दूरदर्शन पर और जब भी शत्रुगंड सिना स्क्रीन पर आते थे स्क्रीन को फ्रीज कर दिया जाता था पूरी फिल्म में आपने कहीं पर भी शत्रुगंड सिना को नहीं देखा मगर यहाँ पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की जीवनी पर पूरी एक फिल्म आ रही है और इसको लेकर किसी तरह का कोई शोर नहीं है ना चुनाव आयोग की तरफ से ना वेपक्षी डालों की तरफ से मैं आपसे ही तो जानना चाहता हूँ दोस्तों यह देश के संस्थाओं को बरबाद ना करना हुआ तो आखिर क्या हुआ और इसको आपको जोड़ के देखना होगा कि साक्षी महराज दरसल क्या कह रहे है अब आपको वित्तमंत्री आरुंट जेकली के इस इंटर्व्यू की इन दो बातों पर और करना होगा ये इंटर्व्यू उन्होंने न्यूज 18 को दिया इन्होंने दो बाते कई पहली बात पहली बात उन्होंने कहा कि ये चुनाव है दरावने गटबंधन बनाम प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और देश की जनता ये देखेगी कि उसे एक ऐसा गटबंधन चाहिए जिसकी 6 मह महिने में सरकार गर जाए या एक मजबूत नेत्रत्य के तहट चलने वाली सरकार यानि कि आपने गटबंधन को डरावना गटबंधन का जब इस परकार के डरावने गठबंदन को लोग देखते हैं तो उनको फिर याद में आता है कि मुझे 6 महिने की सरकार नहीं चाहिए मुझे 5 साल की अच्छी सरकार चाहिए अब एक रहें क्या हो रहा है दोस्तों आप एक सियासी शक्ती को डर के साथ जोड़ रहें जबकि आपका पूरा कारुबार इस सरकार का पूरा कारुबार डर पर चलता रहा है अगर आप मोदी जी के साथ नहीं है तो आप देश्ट्रोही है अगर आप बीजेपी सरकार का साथ नहीं दे रहे तो आप अंटी नाशनल हैं अगर आप प्रधान मंत्री की हां में हां नहीं मिलाएंगे तो आप पाकिस्तान चले जाएए ये तमाम बाते मेरी कल्बना नहीं है ये हकीकत है जो इस देश में चली आ रही है और इन चीजों को लेकर आप में रत्ती भर भी जागरूपता नहीं है तो आपने गटपंधन को डरामना बता दिया अरुन जेटली के इसी इंटिव्यू के एक दूसरी बात है जिस पर आपको गौर करना होगा अरुन जेटली इस इंटिव्यू में कहते हैं कि इस सरकार का विरूद गिने चुने वेबसाइट्स और तीन चार पत्रकार कर रहे हैं जिनका जो कमपल्सिव कॉंट्रेरियंज हैं यानि कि जो बगाएर किसी मतलब के विरूद करना जानते हैं इन दोनों बातों पर गौर कीजेगा पहली बात वो कह रहे हैं तीन-चार वेबसाइट्स हैं और जाहिर से बात है जब उन तीन-चार वेबसाइट्स की बात कर रहे हैं तो उनका इशारा नियूस क्लिक की तरफ भी है क्योंकि निउस क्लिक ने चाहि किसानों का मुद्दा हो चाहि युवाओं का मुद्दा है बार-बार आपके सामने इन समस्याओं को रखा है और दूसरे चीज़ पर गौर कीजेगा यानि कि कुछ ऐसे पत्रकार जिनका तो काम ही होता है विरोध करना कितनी बड़ी विडमना है दोस्तों कि आरुन जेटली प्रॉडक्ट है एमर्जेंसी के देश में जब आपातकाल हुआ थो तब बतौर युवानेता आरुन जेटली ने इसका विरोध किया था वो उस आंदोलन में शामिल थे आज इस सत्ता से सवाल पूछने वाले को अरुन जेटली कहते हैं ये कंपल्सिफ कॉंट्रेरियन्स हैं यानि कि बे मतलब पर विरोध करते हैं जब आप देश में नफरत को जायज करने का काम करेंगे जब आप देश में उदारवादियों के लिए अल्ब सेंखतों के लिए असुरक्षा का माहौल पैदा करेंगे तो आपकी तो नीतियों का विरोध किया जाएगा ना जब पिछले 14 सालों में किसानों की जो आय में बढ़ोतरी है वो सबसे कम हो गई है जब पिछले 40 सालों में बेरोजगारी का हाल सबसे बुरा है इस देश में तो क्या ये सवाल नहीं उठाए जाएंगे अरुंजी और जो लोग सवाल उठाएंगे आप उन्हें कमपलसिफ कॉंट्रेरियल्स कहेंगे आप देखें दोस्तों ये हो क्या रहा है ये हो यही रहा है कि जो सवाल उठाएगा उसको इस तरह से चिन्हित किया जाएगा उन्हें इन तमाम जुमलों से नवाजा जाएगा क्योंकि ये तो जुमलों में एक्सपर्ट पार्टी है लेहाजा लोगों के लिए भी इसी तरह के शब्दों का इस्तमाल किया जाना चाहिए यह अपने आप में बहुत दुखत बात है दोस्तों बहुत दुखत बात है क्योंकि जब इस तरह के चीजों से देश के नागरिकों को नवाजा जाएगा और फिर आप इसे जोड़के देखिए साक्षी महराज ने इस कारिकरम की शुरुआत में क्या कहा अब तो चुनाओ होने मारा तो देश का चुनाओ होने मारा है पहले बाद देश में जागर भी आई हैं फिन्दु जग्या हैं लोग जग्या हैं उन्होंने यही कहा कि 2019 में मोदी दो बारा आए तो इसके बाद चुनाओ नहीं होंगे यह वो सोच है यह वो सोच है जो इस पार्टी के कई समर्थकों में चल रही है इसकी मंत्रणाएं अक्सर होती है बीजेपी के सांसदों में इस बात की मंत्रणाएं अक्सर होती है जो कट्टर वादी हिंदुत वादी विचार धारा में विश्वास करते हैं जिनके जहन में देश के नागरिकों को हिंदूओं के लावा देश के नागरिकों को दोयम दर्चा देने का जिनकी योजना है उनके जहन में ये प्लान हमेशा जो है पनकता रहता है कि अगर मोधी जी एक बार आये 2019 में तो इसके बाद शुनाव नहीं होंगे ये अपने आप में बहुत बड़ा अजीन गुना है दोस्तों और मैं यही जानना चाहता हूँ कि इस तरह कि असुरक्षा पैदा करके आप क्या करना चाहते है व्योंकि मुद्धे तो हल हुए नहीं आज की तारीक में आप किसी भी कट्टर मोधी भक से पूचिए कि साहब मुधी जी ने जो वादे किये थे चाहे नारी सुरक्षा को लेकर हो चाहे जॉब्स को लेकर हो चाहे सेनाओं की सुरक्षा को लेकर हो तो उनका जवाब क्या होता है कि विकल्ब क्या है यानि कि अच्छे दिनों से अब आप इस बात कर आ गए कि सहाब अगर ये गए तो और भी बुरे दिन आएंगे और ये सिर्फ अरुन जेटली नहीं कह रहे हैं या साक्षी महराज नहीं कह रहे हैं इस पार्टी का हर सांसद हर नेता हमें इसी तरह से डराता है कि अगर मोधी जी गए तो देश में राजकता आ जाएगी इस तरह की बातों से डराना एक प्रजातांत्रिक देश को शोभा नहीं देता आप और हम प्रजातंत्र में हैं 2004 में एक बहुत ही मजबूत नेत्रित अदाटल जी का उस वक्ष भी विपक्ष में नेत्रित को लेकर आकाल था मगर वाजपेजी को वोट आउट किया गया और उसके बाद एक सरकार आई जो दस साल तक चली क्यूं चली? क्यूंकि इस देश का प्रजातंत्र में अटूट विश्वास है जब आप इस तरह की बाते करेंगे तो आप प्रजातंत्र की नीव उसकी जड़ों पर वार करेंगे और ये अपने आप में बहुत बड़ी द्रास्ती है मैं जाते जाते आपको इस गीत के साथ छोड़े जा रहा हूं ये गीत जो हमारे समाज में व्याप्त भय की ओर इशारा कर रहा है पता नहीं मैं इसे गीत कहूं, काविता कहूं ये क्या कहूं मैं अब तक इसको परिभाशित नहीं कर पाया हूं उसे डिफाइन नहीं कर पाया हूं मगर आप सुणिये इस खूबसूरत प्रस्तिथी को और फिर सूचिए कि साक्षी महराज ने क्या कहा बार-बार आपके हितों को किस तरह से कुछला जा रहा है आपके मुद्वों को कुछला जा रहा है और उस पर एक जामा पहनाय जा रहा है नफरत का उस पर जामा पहना है जा रहा है पोलराइजेशन का जिसका परिणाम हमारे समाज में दिखाई दे रहा है बहुत बहुत शुक्रिया इस प्रस्तिती को देखने के लिए और अब सुनिए ये आवास कल सुबह में निकला मॉर्णिंग वॉक पे लीख चाय बैठा चौक पे सूर जुगा नहीं था अब तक चान फलक पे अब भी बाके था नशे में लड़ खड़ा रहे थे सितारे मेरे संग बैठा चाय पी रहा साकी था वक्त फजर गुजर गई नहुई अजा मैंने पूछा क्या बात है क्या मज़िध हो गई बंद साकी ने कहा तूट गई मज़िध होती नहीं जाँ अभी बादत करने वाले रहे गए थे बहुत चंद हावाय सर्द थी मौसम खुशनमा था बस पास में बैठी एक छोटी बच्ची थी गमगीन जमी पे उस पड़ी थी मैंने उस चह के देखा उस थी नमखीन और साकी ने कहा जाएए आगे आपका मुन्तजरिक नजारा है समल के जाएएगा आगे एक पागल कुत्ता मैं चला आगे सुभे बस हो ही चली थी आगे जाके के दुकान पे बहुत भीर लगी थी मैंने पूछा क्या बेज रहे हो न दाल है न चीनी न नमक दुकान दार ने कहा पूछा है इस बार न पूछना दुबारा दे रहा हूं सबक मेरे पास बेचरे को कुछ नहीं सो बेच रहा हूं गफलत दाल बहुत महंगी है सो लोग खरीद रहे हैं नफरत सब अपनी सहूलियत से खरीदते हैं नफरत कोई कम कोई जादा ये दुकान दार मेरे दोस्त है बस नफरत का एक प्याद और दुकान दार ने कहा जाएए आगे आपका मुंतजर इक नजारा है समल के जाएएगा आगे एक पागल कुट्ता हम हम नावारा है